दोस्तों आज किसी भी देश की ताकत उसकी खूफिया एजेंसी पर निर्भर करती है। जितना तेज उस देश का खूफिया तंत्र होगा, उतना ही वो देश आगे रहेगा। भारत की खूफिय एजनसी रौ आज दुनिया में बहतरीन एजनसीज में से एक है। आज हम इस वीडियो में उस शक्स के बारे में जानेंगे जिसने इस रौ को बनाया और इसको दुनिया में बहतरीन एजनसीज में एक बनाने में सबसे बड़ा हात नीका है। तो फिर शुर लोग महरानी का स्वागत करने आये थे तबी उसी भीड में से किसी शक्स ने फूलों का एक बुके महरानी की ओर फेंका तो वो बुके बस महरानी के लगने ही वाला था कि वहां मौजूद एक शक्स ने उसे पकड़ लिया और वहां मौजूद सभी आदमियों का ध्यान उस श रक्षा की जिम्मेदारी इनी गे पास थी। इनकी इस सतरकता और काबिलियत को देख कर महरानी बड़े खुश हुई। उन्होंने इनसे मजाकिया अंदाज में कहा कि गुड क्रिकेट। जोइन कर लिया। इसके बाद जब 1947 में भारत आजाद हुआ और ग्रिह मंत्राले की नीचे फिर से जब IB का गठन किया गया तो उनको वहां बुला लिया गया। इन्होंने बता और जोइन्ट सेकेटरी के पद पर IB जोइन कर ली। ये दिखने में काफ़े स्मार्ट थे। इन कमजोर है। ये बात पूरी दुनिया के सामने अब आज चुकी थी। भारत में कई नेता अब खूफिया जिंसी के लिए मांग उठाने लगे थे। पर नहरू को चीन से दुश्मनी ने लेनी थी। और उनका चीन की तरफ नरम रुख। इनको ये करने को मना कर रहा था। पर 1964 में इनकी मृत्यु के बाद जब पीम लाल बहादुर शाक्स्तिरी बने तो इमांग और तेज हो गई और उसके पहले ही 1966 में शाक्तिरी जी की मृत्यु हो गई। इसके बाद पीम कुरसी पर इंदरा गांदी जी बैड़ गई। जो चाहती थी कि भारत एक शक्ति के र आरेन काउ इनको रॉकर निदेशक बनाया गया। काउ ने केवल तीन साल के अंदर ही अपने काबलियत को साबित कर दिया। साल 1971 में भारत और पाकिस्तान युद्ध में रॉने बहुत जरूरी रोल निबहाद था। रॉने पहले ही पाकिस्तान के एयर फोर्स के हमले का प् की मांग करने लगा। माहौल बनाया जा सके तबी बंगाल में तैनात अमेरिका की राजदूद पीटर सिक्किम पहुँचे और वहाँ के राजा से मुलाकात की। इनकी जानकारी जैसे एक आओ को मिली उन्होंने तुरंत मिटिंग कर ओपरेशन तीज करने को कहा। उसके बाद राजा के जिनम द दिया। इसके बाद वहाँ के राजा को भारत से मदद मांगनी पड़ी जिस पर ये तैह हुआ कि भारत अब सिक्किम की पुलिस को संभालेगी। राजा के पास केवल राजभवन और वहाँ के गार्ड्स पर अधिकार रहेगा। पर भारत तो सिक्किम का पूरा विलेज आ इसलिए चुनाव भी कराने का तैक किया गिया। पर चुनाव में विरोधियों का 70 फीसेदी में सीटों पर जीतना जरूरी था। इसके चुनाव से ठीक पहले काव ने आर्मी का फ्लैग मार्च कराया जिससे वहां की जनता की बीच लोकतंत्र के प्रति विश्वास बढ़ तो उसने इस मुद्दे को नैशनल मुद्दा बनाने का प्रयास शुरू कर दिया। चीन भी भारत के इस फैसले के खिलाफ था। जब तक चीन कुछ कर पाता तब तक काव ने इंडिन आर्मी को राजा के महल में भीज कर उस पर अपना कबजा कर लिया। फिर सिक्किम का भ साल 1975 में एक सुपारी का व्यापारी बंगलादेश के राश्ट्रपती शेक मुझीबर रहमान से मिलने गया। तो राश्ट्रपती को लगा बिजनसमैन इनसे बिजनस से जुड़ी बात करने आया होगा पर ऐसा नहीं हुआ। उसने राश्ट्रपती को बताया कि बहुत जल परिवार में 40 लोगों के हपतियागर दी गई। ये काम किसी और नहीं बलकि उसी आर्मी मैन ने किया जिसका नाम मिटिंग में बताया गया था। ऐसे थे भारत के पहले रो डिरेक्टर रमाराव काओ। इनको भारत का मास्टर स्पाई भी कहा जाता है। इनके बारे में य नेपाल, भुटान और नजाने कितने देशों में केवल एक कॉल पर ये कोई भी काम करा सकते थे। साल 1966 से 1977 तक बतार रौक निदेशक के रूप में काम करते रहे। इसके बाद इंदरा गांदी ने इनको विदेशी नीतियों के मामलों में बतार अपने निजी सलाकार के प हो ती महते पून रहा